हाई फ्रेंड्स आज देखिए कितना खुब्सूरत सा स्वेटर की डिजाइन लेकर आई हूँ इस डिजाइन से काडिगन बना सकते हैं कोटी बना सकते हैं सॉल बना सकते हैं मापलर बना सकते हैं बच्चों को स्वेटर पर डाल सकते हैं जैन्स के स्वेटर पर डाल सकते हैं बहुत ही खुब्सूरत डीजाइन है यह तो आज मैं इसी डीजाइन को अब सभी के साथ शेयर करूंगे वीडियो पूरा देखिएगा ताकि समझ मैं कैसे बना हुआ है और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत और यहाँ पर एक फंद सीधा बुनेंगे फिर धागा अपने तरफ एक दो दो जाली देंगे अब यहाँ पर देखिए धागा अपने तरफ एक अब यहाँ पर हम तीन को एक करेंगे फिर दो को एक करेंगे फिर देखिए धागा पीछे एक फंद सीधा धागा अपने तरफ एक दो तीन चार यहाँ पर चार जाली दे दिए अब पीर धागा अपने तरफ दो को एक कर दिए फिर आप यहाँ पर हम 3 को एक करेंगे सि फिर 3 को एक द эти कर दिए फिर 2 को एक करेंगे सित्चे पिर देखिए धागा पीच्छे एक फंद सीधा अब यहाँ पर 1 2 haut, दो जाली दे दिए यह लास्ट का फंदा है तो इसको हम सिधा सिधा बुनेंगे उल्टे के तरफ से उल्टा उल्टा बुनना है इसको इस तरह से उल्टा उल्टा बुनके कम्प्लिट करेंगे यह कम्प्लिट हो गया अब फिर सिधा के तरफ से एक पंदा सिधा फिर यहां पर एक जाली देंगे फिर एक और जाली देंगे और अब यहां पर दो को एक करेंगे धागा अपने तरफ दो को एक करेंगे अब यहां पर फिर हम तीन को एक करेंगे इस तरह से तीन को एक कर दिये फिर दो को एक करेंगे धागा पीछे यह देखिए एक, दो, दो जाली हो गया फिर दो को एक किये फिर तीन को एक किये फिर दो को एक की और फिर यहाँ पर एक पांद सीधा अब यहाँ पर दिखिए एक दो तीन चार यहाँ पर हम चार जाली देंगे और फिर धागा अपने तरफ फिर अब दो को एक करेंगे यहाँ पर दो को एक कर दिए अब फिर हम तीन को एक करेंगे फिर तीन को एक कर दिए फिर दो को एक करेंगे फिर देखिए धागा पीछे एक फंदा सिधा अब यहाँ पर दो जाली देंगे एक दो यह दो जाली कम्प्लीट हो गया और यह लास्ट का है तो इसको हम सिधा सिधा बुनेंगे अब उल्टे के तरफ से पुरा रो उल्टा बुनेंगे यह देखिए पहुत ही आसान और खुबसूरत डिजाइन है झाली के इसका है तर खुबसूरत बुनेगे अबुनेगे एक पहुत है कि यह उल्टा उल्टा कंपलीट हो गया इस तरह से अब फिर इधर से हम सिधा बूनेंगे फिर इधर से उल्टा बूनेंगे यह 4 सलाई सिधा उल्टा बूनेंगे फिर आगे मैं बताऊंगी इसको ये देखिए ये चार सलाई उल्टा सिधा कम्पिलीट हो गया ये देखिए एक दो तीन चार चार सलाई पूरा कम्पिलीट हो गया उल्टा सिधा अब हम फिर इसी तरह बनाएंगे डिजाइन को इस तरह से ये प्स्टा सिधा कि यहां पर हम क्या करेंगे इसको हम कि absolutely यहांपर हम हम दो को यह करेंगे इस तरह से यह 2 को यह कर दिए फिर 3 को यह करेंगे पिर देखिए या धागा पीज़े एक पंदशी य त्पने तरफ हम जाली देंगे एक, दो, तीन, चार, यह चार जाली हो गया, अब यहाँ पर धागा अपने तरफ, अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे और फिर तीन को एक करेंगे फिर यहां पर तीन फंदा को एक करेंगे फिर दो को एक करेंगे धागा पिछे एक फंदा सीधा अब यहां पर देखिए एक, दो, तीन, चार चार जाली कम्प्लीट हो गया धागा अपने तरफ अब फिर दो को एक करेंगे और फिर हम दो को एक करेंगे, दो बार दो को एक करेंगे, और यह लास्ट का है तो इसको सिधा बुनेंगे, उल्टे के तरब से पूरा रो हम उल्टा उल्टा बुनके कम्प्लीट करेंगे, और भ्रीट को झी तर प्रेंगे, झाली सिक्टा बुनके करेंगे, झाली सिफ मवदरा उल्टा बुनोप्लीट इसको साओाएंगे, झाली सिपा झाली सिल करेंगे। अब फिर इधर से धागा अपने तरफ अब यहां पर हम दो को एक करेंगे फिर एक और दो को एक करेंगे अब फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा अब यहां पर फिर हम चार जाली देंगे एक, दो, तीन, चार यहां पर हम दो को एक करेंगे फिर धागा पीछे एक फंदा सीधा और फिर चार जाली देंगे एक, दो, तीन, चार यह चार जाली कम्पिलिट हो गया अब फिर देखिए दो को एक करेंगे यहां पर फिर एक और दो को एक करेंगे फिर धागा पीछे इसको सिधा सिधा बुन के कम्पिलिट कर लेंगे यह इसी तरह बनेगे डिजाइन उल्टे के तरफ से पूरा रोह हम उल्टा बुन लेंगे यह देखिए बन के इस तरह आएगा कितना खुब्सूरत लग रहे हैं उमीद करती हूं आप सभी को जरूर पसंद आया होगा यह डिजाइन तो इसको लाइक किजिए और हमारे चैनल को अभी तक अपने सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करना मत भुलिए सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस किजिए ताक मैं कुछ नहीं डिजाइन लेकर